लोकसभा चुनाव के नतीजों ने कांग्रेस में ऐसी हलचल मचाई जिसने पूरी पार्टी को हिलाकर रख दिया। पहले राहुल गांधी ने अध्यक्ष पद छोड़ा, फिर पार्टी में इस्तीफों का दौर शुरू हो गया। पार्टी में छिड़े इस घमासान को शांत करने के लिए ही 2 महीने बाद सोनिया गांधी ने पार्टी की कमान अपने हाथों में ले ली, जिसके बाद से ही वो पार्टी को लगातार मजबूती देने की कोशिश कर रही हैं। वहीं अब सोनिया गांधी ने 25 अक्टूबर को कांग्रेस थिंक टैंक ग्रुप की बैठक बुलाई है।
गुरुवार को हरियाणा और Maharashtra के चुनावी नतीजे सबके सामने होंगे और इसके साथ ही ये भी पता चलेगा कि दोनों बीजेपी शासित राज्यों में कांग्रेस कितने पानी में है। क्या इस बार भी उसका लोकसभा चुनाव जैसा हाल होता है या फिर परिवर्तन की आंधी चलती है? हालांकि एग्जिट पोल्स के ज्यादातर नतीजे तो बीजेपी के पक्ष में ही हवा बहा रहे हैं। इन सब के मद्देनजर नतीजों के अगले दिन ही कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने कांग्रेस थिंक टैंक ग्रुप की बैठक बुलाई है, जिसमें पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी, पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह, Ahmed Patel, KC Venugopal समेत कई वरिष्ठ नेता शामिल होंगे। बताया जा रहा है कि इस बैठक में Maharashtra, हरियाणा समेत 16 राज्यों में हुए उपचुनाव के नतीजों की समीक्षा की जाएगी। इतना ही नहीं, आगामी झारखंड और दिल्ली विधानसभा चुनाव को लेकर भी चर्चा संभव है। आपको बता दें कि झारखंड में इस साल के अंत और दिल्ली में अगले साल की शुरुआत में विधानसभा चुनाव हो सकते हैं, जिसे लेकर सोनिया गांधी पिछले दिनों भी कई बैठकें कर चुकी हैं। सूत्रों के मुताबिक इन सब के साथ साथ कांग्रेस अध्यक्ष का ध्यान देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश पर भी है, जहां कांग्रेस की नई टीम मिशन 2022 को धार देने और आगे की रणनीति बनाने के लिए कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी अपने संसदीय क्षेत्र में जाएंगी, जहां आज से 3 दिवसीय प्रशिक्षण कार्यशाला शुरू हो गई है। कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश में हाल ही में अध्यक्ष को नियुक्त करने के साथ साथ महासचिवों और सचिवों की कमेटी का भी पुनर्गठन किया है। टीम में ज्यादातर नए चेहरे होने के कारण इन्हें ट्रेनिंग देने की जरूरत महसूस की जा रही है। ऐसे में माना जा रहा है कि Sonia Gandhi think tank group की बैठक में आगामी रणनीति पर चर्चा करेंगी और देश की सबसे पुरानी पार्टी को दोबारा खड़ा करने की कोशिश करेंगी। DB Live की रिपोर्ट।